आप सभी का एक बार फिर स्वागत है करंट अफेयर की सीरीज में। आज हम लोग देखने वाले चर्चा में रहे विभिन्न पुरस्कार और अवार्ड्स। तो पुरस्कार की बात करें, सबसे पहले बात करते हैं Padma Awards की। ये चर्चा में रहा। चलिए इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं, बैकग्राउंड, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की बात कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाएंगे। तो पद्म पुरस्कार की बात करें तो पद्म पुरस्कारों को उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। ये पुरस्कार भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है। इसकी घोषणा गणतंत्र दिवस के पूर्व संध्या पर की जाती है। उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे के दौरान आए कुछ व्यवधानों को छोड़कर तो ये पुरस्कार हर साल प्रदान किए जाते हैं। ये पुरस्कार किसी टाइटल, उपाधि के सूचक नहीं होते हैं, इन्हें नाम के आगे पीछे उपयोग नहीं किया जा सकता है। श्रेणियों की बात करें तो पद्म विभूषण असाधारण और विशिष्ट सेवाओं के लिए दिया जाता है। पद्म भूषण उच्च स्तर की विशिष्ट सेवाओं के लिए दिया जाता है। पद्मश्री की बात करें तो पद्मश्री विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। अगर सिफारिशों और नामांकन की बात करें तो ये पुरस्कार पद्म पुरस्कार समिति द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर प्रदान किए जाते हैं। हालांकि स्वनामांकन भी किया जा सकता है। डॉक्टरों, वैज्ञानिकों को छोड़कर सरकारी कर्मचारी इन पुरस्कारों के लिए पात्र नहीं हैं। ये पुरस्कार ऐसे सभी विषयों, गतिविधियों में उपलब्धियों को मान्यता देते हैं जिनमें सार्वजनिक सेवा का तत्व शामिल होते हैं। एक वर्ष में दिए जाने वाले पुरस्कारों की कुल संख्या, जिसमें मरणोपरांत पुरस्कार, एनआरआई, विदेशी, ओसीआई को छोड़कर एक सौ बीस से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी एक सौ बीस पुरस्कार दिए जा सकते हैं। इन सबको छोड़ दे तो। पुरस्कार विजेताओं को राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सदन सनद प्रमाण पत्र, जिसे कहते हैं, एक पदक प्रदान किया जाता है। इसके तहत कोई नगद पुरस्कार शामिल नहीं होता है। तो ये बातें आपको कुछ पद्म पुरस्कार के बारे में ध्यान रखना है। चलिए कुछ फैक्ट की बात कर लेते हैं। जनरल बिपिन रावत को, जो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ रह चुके हैं, जिनकी एक जिनकी हवाई दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी, और इसके अलावा उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। पद्म श्रृंखला का या पद्म विभूषण दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। इसके अलावा छः पद्म विभूषण, नौ पद्म विभूषण और इसके अलावा इक्यानवे पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं, जो कुल पुरस्कार दिए गए थे। पुरस्कार पाने वाले की सूची में उन्नीस जो हैं महिलाएं हैं और विदेशी, एनआरआई, पीआईओ, ओसीआई श्रेणी के दो व्यक्ति और सात मरणोपरांत पुरस्कार पाने वाले शामिल हैं। पद्म पुरस्कारों के लिए चयनित राजस्थान के चार विभूतियों में मूलचंद्र लोढ़ा, लक्ष्मण सिंह, अहमद हुसैन, मोहम्मद हुसैन को संयुक्त रूप से शामिल किया गया।
डूंगरपुर के सामाजिक कार्यकर्ता मूलचंद लोढ़ा, जयपुर के लपोड़िया गांव में लक्ष्मण सिंह को सामाजिक कार्य क्षेत्र के लिए विशेष सेवा प्रदान किए गए, जबकि हुसैन वंद को उस्ताद अहमद हुसैन और उस्ताद मोहम्मद हुसैन को संयुक्त रूप से कला के क्षेत्र में विशेष सेवा के लिए पद्मश्री अवार्ड के लिए चुना गया। गज़ल और कव्वाली के गायकी के लिए मशहूर जयपुर के हुसैन बंधुओं को साल 2000 में संगीत नाटक अकादमी के पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। संगीत नाटक अकादमी के पुरस्कार जो दिए जाते हैं इसकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे। तो चलिए अदर अवार्ड्स की बात करें जो न्यूज़ में थे उनकी बात करते हैं। तो परमवीर चक्र प्राप्त जो विभूतियां थी, सैनिक थे, उनके नाम पर जो है अंडमान निकोबार के 21 आइलैंड का नाम जो है चेंज किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। संगीत नाटक अकादमी अवार्ड की बात करें तो इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार राष्ट्रीय सम्मान है। इसे निष्पादन कला के क्षेत्र में प्रदर्शन करने वाले कलाकारों, शिक्षकों, विद्वानों को सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है। संगीत नाटक अकादमी देश में निष्पादन कला के क्षेत्र में सर्वोच्च संस्था के रूप में कार्यरत है। भारत की विविध संस्कृति की समृद्ध अमूर्त विरासत के संरक्षण संवर्धन पर लक्षित है। इसके अलावा ललित कला अकादमी की बात करें तो इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। विजुअल आर्ट्स यानी दृश्य कला के क्षेत्र में उपलब्धियों को पहचान करने के लिए पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे Nobel peace prize for 2022। तो नॉर्वेजियन नोबल समिति ने वर्ष 2022 का नोबल शांति पुरस्कार एक व्यक्ति और दो संस्थाओं संगठनों को प्रदान किया है, जिसमें शामिल है मानवाधिकार अधिवक्ता एलेस बियावाल्स्की जो बेलारूस से संबंधित है। इसके अलावा रशियन मानवाधिकार संगठन मेमोरियल और इसके अलावा यूक्रेन मानवाधिकार संगठन सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज शामिल है। नेक्स्ट बात करेंगे साहित्य में नोबेल पुरस्कार की बात करेंगे 2022 का, तो फ्रांसीसी लेखक एनी एनार्क्स को उनकी रचना के लिए 2022 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया। उनकी यह रचना स्मिथ परिवार समाज के अस्पष्ट पक्षों को प्रकाश डालती है। इसके अलावा ये तो लिटरेचर की बात हो गई।
और ये साहित्य नोबेल पुरस्कार जो है ये स्वीडिश अकादमी स्टॉकहोम स्वीडन द्वारा प्रदान किया जाता है। रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय गैर यूरोपीय सदस्य थे। अब बात करते हैं यूएनएचसीआर नॉनसेंस शरणार्थी पुरस्कार 2022 की। तो ये किसे दिया गया? ये एंजेला मार्केल को दिया गया और ये पुरस्कार जो है उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं यूनेस्को का फेलिक्स हैफिलेट बोंगरी शांत पुरस्कार। इसे जर्मनी के पूर्व चांसलर एंजेला मार्केल को शरणार्थियों के स्वागत के प्रयासों के लिए यूनेस्को के फेलिक्स हैफिएट बोगरी शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट बात करेंगे यूनेस्को मदनजीत सिंह पुरस्कार। यह पुरस्कार कैमरून के फ्रांका माई सुलेम योंग को प्रदान किया गया। यह पुरस्कार सहिष्णुता और अहिंसा सॉरी अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए दिया जाता है। यह व्यक्तियों या संस्थानों को कला, शिक्षा, संस्कृत, विज्ञान, संचार के माध्यम से अनेक असाधारण योगदान के लिए हर दो साल में दिया जाता है यूनेस्को का मदनजीत पुरस्कार। और ये पुरस्कार का नाम जो आप देख रहे हैं मदनजीत पुरस्कार, इसके संरक्षक पूर्व भारतीय कलाकार, लेखक, राजनीतिक मदनजीत सिंह के नाम पर रखा गया है और यूनेस्को के गुडविल एम्बेसडर भी थे ये। इसके अलावा बात करेंगे इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण विकास पुरस्कार। वर्ष 2021 में इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण पुरस्कार विकास पुरस्कार शिक्षा के क्षेत्र में कार्यरत एक गैर सरकारी संगठन किसको दिया गया? प्रथम को दिया गया। और इस पुरस्कार के अंतर्गत जो है एक प्रशस्ति पत्र 25 लाख रुपए की राशि भी दी जाती है। और प्रथम को क्यों दिया गया? क्योंकि विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान बच्चों के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए इन्होंने कार्य किया था। नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 में गांधी मंडेला पुरस्कार चौदहवें दलाई लामा को प्रदान किया गया और ये पुरस्कार गांधी मंडेला फाउंडेशन द्वारा स्थापित किया गया है। और गांधी मंडेला फाउंडेशन भारत सरकार द्वारा पंजीकृत ट्रस्ट और गैर लाभकारी संगठन है। और ये जो अवार्ड है गांधी जी की 150वीं जयंती पर इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट बात करेंगे थॉमस कप की। थॉमस कप भारत में भारत ने फाइनल में इंडोनेशिया को तीन जीरो से हराकर अपना पहला थॉमस कप खिताब जीता। थॉमस कप एक अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता है, तो आपको ध्यान रखना थॉमस कप किससे संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है। और भारत ने अपना पहला फाइनल जो है इंडोनेशिया को तीन जीरो से हराकर पहला थॉमस खिताब जीता है। इसकी शुरुआत जो है थॉमस कप की शुरुआत कब हुई थी? थॉमस कप की शुरुआत जो है 1948 में हुई थी। नेक्स्ट बात करेंगे लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड। इसे जो है मैक्स वेरस्टेपन फार्मूला वन और एलेन थॉमसन हेरा एथलीट्स को क्रमशः लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्समैन और sports women of the year 2021 के लिए नामित किया गया। ठीक है, तो इस प्रकार जो है ये हमारे कुछ अवार्ड्स थे और प्राइज़ थे, उसके बारे में हम लोगों ने चर्चा कर ली। Thanks for watching. इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel study on IAS पर मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर ये चैनल स्कैन कर सकते हैं। अगर आपको classes पसंद आ रही है चैनल को सब्सक्राइब लाइक भी कर सकते हैं। तो आज हमारा एंड हो चुका है art and culture अवार्ड, जितने भी न्यूज़ थे सब कुछ एंड हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ।